नमस्कार मैं आपके साथ अंजना और आप देख रहे हैं ता खबरदार नियूस आईए एक नज़र डालते हैं कुछ खास खबरों पर तीन लगजरी वाहनों में लगबग सत्तर पेटी विद्यारती भापुसे द्वारा आगामे विदान सब चनाव को द्रश्टिकत रखती हो जिले में पधस्त समझत राजपत्रत अधिकारियों एवं थाना प्रभारियों को अवेद मादक पदार्थ शराब की तस्कीरी में ल प्रभारिक कारवाही हेतू आदेशित किया गया है आदेश के परिपालन में अध्रिक पुलिस अधिक शक अपराथ स्री समर वर्मा अध्रिक पुलिस अधिक शक सहर दक्षिन स्री कमल मौर तथा नगर पुलिस अधिक शक गोड़कपोर स्री एचार पांडे के मांग पूचना मिली कि आयूशी पामगीरिन अपार्टमेंट के पास काली रंग की बिना नंबर की स्कॉर्पियों में एक व्यक्ति अबैद रूप से शराप का पर्वहन करने के लिए खड़ा है। पूचना में बारे पेटी जिसमें रॉयल स्टेक की एक, मेक डावल की तीन पेटी, बैक पाइपर चार पेटी, आर्ट पीम की एक पेटी, ग्रीन पार्क की एक पेटी, ऑफिसर चॉइस की एक पेटी, बकराजडी बलेक एक पेटी, अंग्रेजी शराप कीमत लगबग 11,144 रॉपए की रखी होना पाई गए, जिसे मैं स्कॉर्पियों के जब्त किया गया, आरॉपी द्वारा उक्त शराप की संबन में पूच्टाश पर दो अन गाडियों में शराब लोड कर, दोनों गाडियों को आईशी पाम ग्रीन के पार्किंग में छुपा कर, खड़ी करना बताया, आरॉपी की निशान देही पर आईशी पाम ग्रीन के पार्किंग में दविशती गए, जहां एक सफेद रंग की सफारी स्टोम करमांग MP20C0388 एउंकाले रंग की किया सेल्टोस करमांग MP20C के 0088 में खड़े मिली दोनों गाडियों की तलासी लेने पर सफारी में 35 पेटी जिसमें बैक पाईपर की 11 पेटी, सिगनीचर शराब की 7 पेटी, रॉयल स्टेक की 9 पेटी, 8 पीम की 1 पेटी, रॉयल चैलेंजर की 1 पेटी, बकार्डी बलेक 1 पेटी, बकार्डी लेमन 1 पेटी, बकार्डी वाइट 1 पेटी, मैक डावल रम के पाव की 2 पेटी, मै अंग्रीजी शराग कीमत लगवग 3,73,496 रुपे रखी होना पाए गया इसी प्रकार किया सेल्टोस करमांग MP20C के 0088 की तरासी लेने पर 19 पेटी जिसमें सिगनेचर शराब की 2 पेटी 8 पीम की 4 पेटी ऑफिसर चॉइस की 1 पेटी बिलेंडर प्राइड की 2 पेटी जीनिस प 876 रुपे की रखी मिली आरोपी की कबजे से तीनों गाणियों में रखी अंग्रीजी शराग कीमती लगवग 6,38,516 रुपे एवं स्कॉर्पियो एक सफारी एवं एक किया सेल्टोस कार कीमत 35,8 रुपे की जब्त करती वी आरोपी देविंद पांडे उफ दीपू के विर अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें